एक दीजे कहानी सुनाए ब्रम्ह बाबा थे कौन बताए एक दीजे कहानी सुनाए ब्रम्ह बाबा थे कौन बताए कैसे शिव को थे खुद में समाए आओ तुम को कहानी सुनाए ब्रम्ह बाबा थे कौन बाबा थे कौन बाबा थे खुद में सुनाए था एक दीजे व्यवानम्ह सिंध में जन्मा था एक दीजे व्यवानम्ह नाम था जिनका दादालिक राज महिमों की योग्य कर्म थेंकी हीरों का उनका ठाव्या पार हीरों का उनका ठाव्या पार एक सर्चन पुरुष वो कहलाए आओ तुमको कहानी सुनाए कैसे शिव को थे खुद में समाए ब्रम्ह बाबा थे कौन बताए प्रद्स प्रखों कंपता प्रफ्ट मारी में समाए क क्पत्स प्रफ्ञा के राजू कि यह जड़्या एक दिन सांज ढले दादा के तन में एक दिव्य जोती ने प्रवेश किया और खुद का परीचे दिया निजानन स्वरूपम शिवोहम शिवोहम ज्यानन स्वरूपम शिवोहम शिवोहम ज्याने स्वरूपम शिवोहम शिवोहम प्रकाशे स्वरूपं शिवोहं शिवोहं शिवनिदादा कतन जोलिया ब्रम्ह बाबा आदाम दिया ओम मंडेली स्थापन किया अपन सब कुछ समर्पते किया विश्व परिवर्तन की वेला है विश्व परिवर्तन की वेला है शिवनियाकर ज्ञान गंगाब आए ब्रम्हा का तन जब लिया अधार निराकार शिव हुए साकार निराकार शिव हुए साकार कौन है वो कहां से है आए फ्रस्टी चक्र का राजने सुनाए मात्र शक्ती को आगे मढ़ाए जो ब्रम्हा कुमारे कहलाए स्वर्ग स्थापन करने शिव है आए योग के मार्ग हम को बुलाए आओ मानव से देव बन जाए मिलके सर्ग धरा पर लाए मिलके सर्ग धरा पर लाए मिलके सर्ग धरा पर लाए मिलके सर्ग मिलके सर्ग मिलके सर्ग मिलके सर्ग मिलके सर्य मिलके सर्ग मिलकirens झाल झाल